जब मैं ये मूवी देखने बैठा था तो मैंने इसका पहले कोई ट्रेलर देखा नहीं था, तो बस ऐसे Vin Diesel की जो इमेज थी सामने आ रही थी तो मैंने ऐसे ही स्टार्ट कर ली। और ऐसा अक्सर होता है जब हम जिस मूवी से ज़्यादा उम्मीद लगाते हैं तो हमारी उम्मीदों पे खरी नहीं उतरती, और जिसके प्रति हमारी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं होती, इवन हम उसके बारे में कुछ सोचते ही नहीं है, बस ऐसे ही देखने बैठ जाते हैं उस चीज़ को, तो वो हमें थोड़ी बहुत खुशी भी दे जाती है। ये उल्टा फंडा चलता है और ऐसा ही मेरे साथ इसमें हुआ। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ bloodshot मूवी के बारे में, जिसे डायरेक्ट किया है डेव विल्सन ने। इसके अंदर कास्ट है Vin Diesel, Eiza Gonzalez, Sam Heughan और बाकी अन्य कलाकार। अब इसकी कहानी पर आते हैं तो Vin Diesel को मरे हुए पाँच साल हो गए होते हैं और उसे एक लैब में एक नैनो टेक्नोलॉजी के द्वारा फिर से जिंदा किया जाता है। और जब उसे जिंदा किया जाता है तो उसकी याददाश्त जो है वो मिटा दी जाती है और उसको एक सपना दिखाया जाता है कि उसकी वाइफ को कोई मार रहा है और उसको शक्ल याद होती है कि ये इस इंसान ने उसकी वाइफ को मारा है, तो उसे पता चलता है। जैसे वो उठता है तो वो उस इंसान को मारने के लिए लैब से निकलता है और वापस मार के भी आ जाता है। और जब उसको लैब में लाया जाता है तो जो डॉक्टर होता है फिर वो क्या करता है कि उसको वापस बेड पे लेटाता है, चेक करता है कि तेरे नैनो टेक्नोलॉजी ठीक है या नहीं है। ये सब चेक करने के बाद फिर वापस उसकी याददाश्त फिर मिटा दी जाती है और उसे फिर से वही सपना दिखाया जाता है कि कोई उसकी वाइफ को फिर मार रहा है और इस बार उसका चेहरा बदल दिया जाता है। यार ये जब मैं देखा था कि मुझे कुछ टाइम बाद पता चला था तो थोड़ा सा धक्का मुझे भी लगा था, यार ये क्या हो रहा है यार, इसको बेवकूफ़ बना रखा है इतने टाइम से। तो मतलब ये कि जो साइंटिस्ट है, जो डॉक्टर है, वो Vin Diesel को बेवकूफ़ बना के एज ए हथियार के तौर पर अपने दुश्मनों को खत्म कर ख़त्म कर रहा है। मतलब उसकी याददाश्त मिटा देता है और उसे बार बार एक सपना दिखाता है कि कोई उसकी वाइफ को मार रहा है, फिर उसकी वाइफ को मारते हुए का हर बार उसका चेहरा बदल देता है, किसी और दूसरे इंसान को डाल देता है, फिर उसको मारते हुए चलता है। और जब Vin Diesel को पता चलता है कि उसकी वाइफ जिंदा है तो वो इस चक्रव्यूह से या आप कहो कि इस चाल से वो निकलने की कोशिश करता है। इसमें एक लड़की होती है केटी, वो इसकी मदद भी करती है और एट लास्ट में जाहिर सी बात है कि हाँ निकल भी आता है। अब बात करें कि इसमें स्टोरी देखो थोड़ी बहुत अच्छी लग सकती है, लेकिन इतनी नहीं कि आपको बहुत इन्फ्लुएंस कर दे, वो बहुत ज़बरदस्त है, बहुत बांध कर रख दे, ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर। और एक्शन भी हाँ ठीक ठाक है, कोई हाइपर होने की इसके अंदर वो नहीं है, लेकिन मैंने कहा ना हम मैं कोई एक्सपेक्टेशन लेके नहीं बैठा था, इसलिए मुझे अच्छी लगी और इतनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी कि मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया इस मूवी को देख के, इतना भी मुझे पसंद नहीं आई। और एक जो इसमें मुझे कमी महसूस हुई कि मूवी कब ख़त्म होगी पता ही नहीं चला, इसके करेक्टर के साथ इतना जुड़ने का टाइम नहीं मिला, समझने का टाइम नहीं मिला, बस फट दनी से कुछ पलक झपकने से कह सकते हो, वैसे नहीं पलक ऐसे झपक दी और मूवी ख़त्म हो गई। कहने का तात्पर्य समझना, जैसे पलक झपकती जैसे मूवी ख़त्म हो गई और कुछ भी समझ नहीं आने वाली चीज़, ऐसा मुझे बाद में फील हुआ। खैर मेरी तरफ से मैं इसे देना चाहूँगा five out of ten star, इतना तो डिज़र्व करती है यार। <laughs> बस जिसने देख रखी है मूवी तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना, कमेंट में बड़ी कंजूसी करते हो यार, कोई करता ही नहीं। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।